अच की इस विडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपकी Motorola phone में WhatsApp notification नहीं आ रहा है WhatsApp notification प्रॉबलम आ रही है तो इसे कैसे ठीक करें तो इसके लिए WhatsApp से बाहर आएए अब अपने phone में settings open करें phone की setting में नीचे आएए नीचे आएंगे तो ये notifications आएगा इस पे click करिए यहाँ पे आने के बाद आएगा अब ये app notification तो ये app notifications पे click करिए अब आपके phone के सारे app आ रहे हैं अब यहाँ पे आने के बाद उपर ही most recent आएगा इस पे click करिए यहाँ पे all apps आएगा इस पे click करिए आप फोन के सारे आप आएंगे तो नीचे आएए और नीचे आएंगे तो यह वर्टसैप आएगा वर्टसैप पे किलिक करिए उपर आएगा यह वर्टसैप नोटिफिकेशन्स तो आपके फोन में यह बंद है तो इसे ओन करिए यहाँ पे अब यह ओन होने के बाद बैक आएए अब यह वर्टसैप ओपन करिए राइट में तीन डॉट पे किलिक करिए सेटिंग्स पे किलिक करिए नीचे नोटिफिकेशन्स पे किलिक करिए उपर राइट में तीन डॉट पे किलिक करिए reset notification setting पे किलिक करिए अब ये reset पे किलिक करिए तो ये करने से कोई data कुछ delete reset नहीं होता है तो अब ये settings apply होने के बाद चेक करिए WhatsApp notification आपके Motorola phone में आ रहा है अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को like जरूर करें